Hello friends, welcome to my channel. आज यहाँ मैं अपने किचन में बना रही हूँ घर में बची हुई रोटी से एक बेहतरीन सा नाश्ता। ये रात में रोटी बच गई थी, उसे बेहतरीन नाश्ता बनाऊँगी मैं। यहाँ पर मैंने सब्जियों का भी यूज़ किया है। बच्चों को भी ये काफ़ी पसंद आएगा और बड़ों को भी काफ़ी ये पसंद आएगा। यकीन मानिए नाश्ता बहुत ही अच्छा लगता है। आप गर्मा गर्म सुबह के नाश्ते में इसको आप सर्व कर सकते हैं सॉस के साथ या धनिया की चटनी के साथ। इसमें ढेर सारी सब्जियाँ भी हैं, रोटी का भी इस्तेमाल हुआ है इसमें। जिसके लिए यहाँ देखिए हमने रात की दो बची हुई रोटी ली है। उसके साथ यहाँ पे मैंने एक कटे हुए बारीक प्याज लिए हैं और थोड़ा सा यहाँ पे मैंने आधा कद्दूकस करके पत्ता गोभी लिया है। एक से दो गाजर मैंने कद्दूकस कर लिया है। थोड़ा सा शिमला मिर्च यहाँ पे मैंने कट कर लिया है। यकीन मानिए नाश्ता आपको बहुत ही पसंद आएगा। आप इस तरह रोटी का इस्तेमाल करेंगे तो बार बार रोटियाँ बचाना शुरू कर देंगे। तो बची हुई रोटी कभी कभी लोग फेंक भी दिया करते हैं। अगर आपके घर में बाय the way रोटी बच जाती है तो आप इसका इस्तेमाल कैसे करते हैं, मुझे प्लीज़ कमेंट्स करके बताएँ। यहाँ देख सारी रोटियों को मैंने काट कर ग्राइंड कर लिया है। ग्राइंड करके मैंने एक प्लेट में ले लिया उसे। उसमें सारी सब्जियाँ मैं ऐड करूँगी, जिसके साथ यहाँ पे मैंने एक प्याज, बारीक प्याज कट कर लिया है। इसके साथ यहाँ पे हम शिमला मिर्च ले लेंगे, पत्ता गोभी ले लेंगे, सारी सब्जियों को इसमें ऐड कर देंगे। उसी के साथ यहाँ पर हम एक कटोरी यहाँ पे मैंने क्रश किए हुए ब्रेड डाल दे रहे हैं, ब्रेड क्रम। आप इसकी जगह चाहें तो चावल का आटा भी डाल सकते हैं, थोड़ा क्रिसमस के लिए थोड़ा क्रिस्पी बनेंगे। और उसी के साथ यहाँ आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर डाल दे रहे हैं। स्वाद अनुसार थोड़ा नमक डाल देंगे। नमक का आप स्वाद अनुसार कमी आदि कर सकते हैं। आप यकीन मानिए कोई जान नहीं पाएगा कि आपने इसे रोटी से बनाया है। यहाँ मैंने बिना, बिना बे, बेसन के पकौड़े बनाए ये।
और उसी के साथ यहाँ पे मैं एक पैकेट मैगी मसाला डाल दे रहे हैं। मैगी मसाला तो खास करके बच्चों को बहुत ही पसंद आता है और बड़ों को भी बहुत ही अच्छा लगता है ये। यहाँ मैंने मिर्ची का इस्तेमाल नहीं किया, आप चाहें तो मिर्ची भी डाल सकते हैं स्वाद अनुसार। यहाँ मैं बच्चों के लिए बना रही हूँ तो यहाँ पे मैंने हरी मिर्ची या लाल मिर्ची का इस्तेमाल नहीं किया है। आपको थोड़ा स्पाइसनेस चाहिए तो आप इसमें रेड चिल्ली या हरी मिर्ची डाल सकते हैं। और हाथों की सहायता से अच्छे से हम मसल लेंगे इसे। और यहाँ एक या दो चम्मच यहाँ पानी ऐड कर दे रहे हैं थोड़ा इसको बाइंड करने के लिए। हाथों की सहायता से अच्छे से इसको मसल लेंगे हम। थोड़ा सा पानी डालते हैं इसको हम। इकट्ठा पानी नहीं डालना है, एक से दो बार ही पानी इसमें डालेंगे। और इसमें मैंने नमक डाल डाला है तो हाथों की सहायता से दबाते हुए आराम से ये सॉफ्ट डो बन जाएँगे। यहाँ देखिए आराम से के सॉफ्ट डो बन जा रहे हैं। और छोटे छोटे बॉल्स हम, जैसे आपकी इच्छा हो आप छोटे छोटे बॉल्स भी बना सकते हैं, छोटे या बड़े बॉल्स। छोटे छोटे बॉल्स बना के हम इसको पहले से तैयार कर लेंगे। अगर बाद में आपके घर में रोटी बच जाती है तो आप इसका इस्तेमाल कैसे करते हैं, प्लीज़ मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताएँ। अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ लोगों में भी शेयर कर दिया करें। यह सारे बॉल्स बना के मैंने तैयार कर लिए हैं। यहाँ मैंने गैस पे एक पैन रखा है, कढ़ाई रख दी है मैंने, उसमें मैंने तेल डाल दिया। तेल काफ़ी मात्रा में गर्म हो गया है काफ़ी हद तक। उसके बाद हम एक एक बॉल्स डाल करके इसको डीप फ्राई कर लेंगे। इस स्टेज में हम गैस का फ्लेम लो किए रहेंगे। एक एक करके सारे बॉल्स को डाल करके हम डीप फ्राई कर लेंगे। गोल्डन गोल्डन ब्राउन होने तक इसको हम तल लेंगे और गैस का फ्लेम लो किए रहेंगे। धीमी आंच पर सेकने पे हम यहाँ पे अच्छे से अंदर तक सिक जाता है, ऊपर से काफ़ी क्रिस्पी हो जाता है, अंदर से थोड़ा सॉफ्ट रहता है।
देखिए मानिए आपको ये रेसिपी बहुत ही अच्छी लगेगी, बहुत ही पसंद आएगा। यहाँ पे काफ़ी सब्जियों का भी मैंने इस्तेमाल किया है ख़ास में। यहाँ पे मैंने रोटी कोई समझ ही नहीं पाएगा कि आपने इसे रोटी से बनाया है। उसके बाद यहाँ पे एक टिश्यू पेपर की सहायता से सारे बॉल्स को हम निकाल लेंगे। उसके गर्मा गर्म आप सॉस के साथ सर्व करें, बहुत ही बेहतरीन लगेगा ये। इसी तरह सारे बॉल्स को फिर डाल करके हम इसमें तल लेंगे। यहाँ पे देखिए हमारे सारे पकौड़े बन करके, रोटी के पकौड़े बन के तैयार हो चुके हैं। आप इसे गर्मा गर्म सॉस के साथ सर्व करें, ये खाने में बहुत ही अच्छा लगेगा। प्लीज़ आपको ये रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ शेयर और लाइक करना ना भूलें। Thank you for watching. Good bye.